दोस्तों, रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें, स्टॉक के अंदर आज हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है। बड़ी तेजी तो नहीं बनी, लेकिन देख सकते हो कि स्टॉक फिर से एक तरह से आगे जाने को तैयार हो चुका है। अब पिछले दिनों काफ़ी शानदार तेजी बन चुकी है, कुछ कंसोलिडेशन का मोड दिख रहा है। आज बाजार में हमने बहुत ही शानदार तेजी देखी। क्या सिग्नल है बाजार के, क्या आने वाले इसमें तेजी बनेगी? और दूसरी तरफ अगर हम irfc की बात करें तो रिजल्ट आज हमारे सामने आने वाला है। अभी तक रिजल्ट आया नहीं है, लेकिन रिजल्ट के पॉजिटिव होने की बहुत ज़्यादा संभावना है। वैसे काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया पिछले कई समय से कंपनी ने, और शेयर की प्राइस भी काफ़ी बड़ी है। आईपीओ के समय आप देखें तो लोगों को इसने रुलाया था, लेकिन उसके बाद में बम्पर रिटर्न भी दिया। और आगे आने वाले समय क्वार्टर टू के बाद क्या संभावना होगी और क्या आगे की संभावना जानेंगे। इसके अलावा दो तीन बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है, जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। और क्या इस समय रेलवे के शेयरों में निवेश का ये बिल्कुल सही मौका है, क्योंकि पिछले कई समय से रेलवे के शेयर नहीं दौड़े थे, लेकिन इस बजट के ऐलान के पहले से रेलवे के शेयरों ने दौड़ना शुरू किया है और पिछले साल भर में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन भी किया है। तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज बी एस ई सेंसेक्स ने कमाल कर दिया। 64,080 के स्तर पे क्लोजिंग, यानी फिर से बाजार ने 64,000 के स्तर को छू लिया। 489 पॉइंट की बम्पर तेजी थी, यानी 0.77% की तेजी के साथ में बाजार ने क्लोजिंग दिया। वैसे शुरुआत ही आप देखें तो 400 पॉइंट की तेजी के साथ हुई थी, फिर दिन में आप देखें थोड़ा बहुत अप डाउन देखने को मिला। ओवरऑल पूरे दिन में बाजार में शानदार तेजी थी। वीकली एक्सपायरी के बावजूद भी देखें तो बाजार ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया आज। अब रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 155 पर हुई। ये दिन भर का हाई है, जो लो बना वो 153 का है और क्लोजिंग 154 के आसपास रही, जहाँ पे देख सकते हो कि 0.82% की तेजी थी। तेजी तो बड़ी नहीं है, लेकिन एक तरह से देख सकते हो कि पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है। वैसे इसके पिछले चार पाँच दिन के प्रदर्शन को देखें तो वीकनेस थी। 26 अक्टूबर को स्टॉक 151 के आसपास क्लोजिंग दी, जहाँ पे 0.2% की तेजी बनी। 27 अक्टूबर काफ़ी शानदार है इसके लिए, 157 पर स्टॉक आ गया, 4.1% की शानदार तेजी के साथ में। लेकिन फिर 30 अक्टूबर को देखें तो स्टॉक 156 के पास वापस आया, 0.9% यानी लगभग 1% की गिरावट हुई। 31 अक्टूबर की बात करें तो 154 के आसपास क्लोजिंग रही, जहाँ पे 1.4% की गिरावट हुई। और 1 नवंबर को यानी कल 153 के आसपास स्टॉक आया, 0.7% की गिरावट हुई। तो पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से गिरावट हुई थी, आज वो थम चुकी है। अब इसके बीच में एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। रेलवे ने फ्रेट के माध्यम से 96,000 करोड़ का रेवेन्यू कमाया, बहुत ही शानदार। अब आप देखिए करीब 887.25 मैट्रिक टन्स का फ्रेट का जो है ट्रांसपोर्टेशन किया है अप्रैल से लेकर अक्टूबर के दरमियान। और इसमें देख सकते हो कि पिछले साल के मुकाबले 31.61% मैट्रिक टन की ज़बरदस्त वृद्धि देखने को मिल रही है, यानी लगातार रेलवे के फ्रेट का कारोबार बढ़ रहा है। तो इस बार रेलवे ने शानदार कमाई की है, करीब 95,929.30 करोड़ की इस फ्रेट रेवेन्यू के माध्यम से। पिछले साल सेम क्वार्टर में ये 92,345 करोड़ के आसपास थी, तो करीब 3,584 करोड़ की रकम ज़्यादा मिली है। तो रेलवे जिस तरह से खर्च कर रही है उसका रिटर्न भी उसको मिलना शुरू हो चुका है। वैसे देख सकते हो कि रेलवे इसके लिए बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रही है, लगातार नए ट्रैक बिछा रही है, ट्रैक को डबल भी किया जा रहा है, इसके अलावा इलेक्ट्रिफिकेशन किया जा रहा है, जिसका पॉजिटिव इफेक्ट अब देखने को मिलने लगा है। रेलवे प्रॉफिट में आने लगी है, आने वाले समय ज़बरदस्त रेलवे में प्रॉफिट आएगा। जो इस समय खर्च हो रहा है वो सारा सूद समेत वापस आने की संभावना बनी हुई है। तो रेलवे का फैसला बहुत ही शानदार रहा है और आप देख सकते हो कि अब इनकम भी शुरू हो चुकी है। एक बड़ी अपडेट हरियाणा से निकल के आ रही है। हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर के लिए हमारे रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने स्टोन फाउंडेशन कर दिया है, यानी नींव का पत्थर रख दिया है। तो देख सकते हो कि जो चीफ मिनिस्टर है हरियाणा के मनोहर लाल खट्टर और हमारे यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने अब इस बड़े प्रोजेक्ट के लिए ऐलान किया है। तो ये ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर जो प्रोग्राम है H O R C twenty nine point five kilometre का ये देखिए दुलावट से लेके तारू जो बदसा इन झज्जर डिस्ट्रिक्ट तक जाएगा। तो ये बड़ा प्रोजेक्ट है जिसके लिए करीब 5618 करोड़ का खर्च होने वाला है। तो ये देखते हो कि 3 नवंबर को यहाँ पे दुलवट से बदसा सेक्शन का जो है ये रूट का जो कामकाज शुरू हो जाएगा। तो दुलवट से बदसा के बीच में ये 29.5 किलोमीटर का जो लॉन्ग इलेक्ट्रीफाइड डबल लाइन का ट्रैक होगा और इसके बीच में अगर आप देखें तो रेलवे 5 स्टेशन होंगे। दुलवट होगा, इसके अलावा चंडाला होगा और इसके अलावा डूंगरवास, पंचगांव और मानेसर और न्यू पटली ये स्टेशन होंगे। तो देख सकते हो कि रेलवे लगातार बहुत सारे अनाउंसमेंट कर रही है। आने वाले समय रेलवे के शेयरों में तेज़ी रुकने का कोई संभावना दिखाई नहीं दे रही है। एक बड़ी अपडेट और निकल के आई है, हमारे पीएम नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की जो पीएम है शेख हसीना, उन्होंने यहाँ पे जॉइंटली देखे तो इंफ्रा रेल प्रोजेक्ट को हरी झंडी दे दी है। बांग्लादेश और इंडिया के बीच में इंफ्रा लिंक प्रोजेक्ट होगा और ये हमारी नेबरिंग कंट्री के साथ में अभी बहुत सारे प्रोजेक्ट शुरू हो चुके हैं। रेलवे की कनेक्टिविटी दी जा रही है और जिससे क्रॉस बॉर्डर आप देखें तो रेलवे लिंक जोड़ के जो लोगों का आना जाना आसान किया जाए और साथ में ट्रांसपोर्टेशन भी आसान हो। तो इससे जो आने वाले इसमें इंडिया की कनेक्टिविटी और तेज़ी से बढ़ेगी और इंडिया का कारोबार भी बढ़ेगा और जो नेबरिंग कंट्रीज है उसमें आना जाना जो लोगों के लिए भी आसान हो जाएगा। रोड के माध्यम से काफ़ी समय लगता है, ट्रेन के माध्यम से वो समय भी बचेगा, सेफ्टी भी होगी।
और साथ में हमारे लिए ये आसानी भी रहेगी कि लोगों को आराम से जांच करके एक स्टेट से देश से दूसरे देश भेजा जा सके, तो किसी प्रकार की जो अनवांछित गतिविधियाँ उनको भी रोका जा सकता है। तो काफ़ी बड़े फैसले लिए जा रहे हैं, इसका फ़ायदा आने वाले समय रेलवे के इन शेयरों को डेफिनेटली होगा। rvnl को ऐसे प्रोजेक्ट काफ़ी मिलते हैं, इसका फ़ायदा उसको मिलेगा ही। यहाँ पे इसकी रेटिंग देखें तो काफ़ी अच्छी है, मास्टर रेटिंग फाइव स्टार में से थ्री स्टार की रेटिंग है जो ठीक है, लेकिन इसकी ईपीएस सिस्टम बहुत मजबूत है, फाइव स्टार में से फाइव स्टार की रेटिंग है। बायर डिमांड देखें तो फाइव स्टार में से फोर स्टार की रेटिंग निकल के आ रही है। इसकी प्राइस टर्न देखें तो फाइव स्टार में से फोर स्टार की रेटिंग है और आप ग्रुप रैंक के मामले में भी देखें तो फाइव स्टार में से थ्री स्टार की रेटिंग है। ओवरऑल rail vikas निगम लिमिटेड की रेटिंग बहुत अच्छी है और सबसे बड़ी बात है फंडामेंटली कंपनी बहुत मजबूत है, काफ़ी ज़्यादा इनके पास ऑर्डर है। ऐसे में आप लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करेंगे तो आपको ये स्टॉक मालामाल कर सकता है। निकट भविष्य में ये आराम से फोर डिजिट में जाने की संभावना है, क्योंकि आप देख सकते हो कि इसके पास वंदे भारत के बड़े प्रोजेक्ट है, आने वाले इसमें स्लीपर वंदे भारत यही कंपनी बना रही है। चलते हैं irfc की तरफ। आज 73.20 पर क्लोजिंग हुई, जहाँ पे पॉइंट थ्री फोर परसेंट की हमें तेज़ी देखने को मिली। वैसे देख सकते हो इंट्राडे में इसने कुछ गिरावट का माहौल भी बनाया था, 72.80 के आसपास स्टॉक गया था, क्योंकि कल की क्लोजिंग 72.95 के आसपास थी, लेकिन फिर पॉजिटिव क्लोजिंग हुई, बड़ी तेजी तो नहीं बनी। इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो 26 अक्टूबर को स्टॉक 70.20 के आसपास था, पॉइंट वन परसेंट की गिरावट हुई थी। 27 अक्टूबर की बात करें तो 71.95 के आसपास क्लोजिंग रही, जहाँ पे 2.5% की तेजी बनी। 30 अक्टूबर की बात करें तो 72.75 के आसपास स्टॉक आया, 1.1% की तेजी के साथ। लेकिन 31 अक्टूबर को स्टॉक में फिर गिरावट हुई और स्टॉक 72.60 के आसपास आया, 0.2% की गिरावट के साथ। लेकिन 1 नवंबर की बात करें कल की तो क्लोजिंग 72.95 के आसपास रही थी, 0.5% की तेजी के साथ। तो कुल मिला के देखें तो स्टॉक इस समय एक कंसोलिडेशन मोड में सत्तर रुपये के आसपास है। आने वाले इसमें जैसे अभी ये रिजल्ट आज हमारे सामने आएगा, उस रिजल्ट के बाद यहाँ पे एक शानदार तेजी की संभावना बनेगी। तो रिजल्ट अभी आया नहीं है, लेकिन रिजल्ट जल्द ही देर रात तक आएगा। इसको हम जैसे रिजल्ट आएगा एनालिसिस जरूर करेंगे। रिजल्ट की संभावना पॉजिटिव रहने की पूरी है, क्योंकि लगातार रिवेन्यू बढ़ाई है। पिछली बार हमने देखा है पिछले लगातार क्वार्टर सब अच्छे रह रहे। कंपनी साथ में डिविडेंड का ऐलान भी करेगी और डिविडेंड के लिए रिकॉर्ड डेट भी दे दी गई है। इसी महीने की नहीं, 10 नवंबर को ही रिकॉर्ड डेट भी है, जहां पे आप समझ सकते हो कि इस रिजल्ट के बाद जो डिविडेंड दिया जाएगा कंपनी की तरफ से, वो रिकॉर्ड डेट अब आपके सामने की 10 नवंबर फ्राइडे की। उसके पहले आपको शेयर खरीद लेने, आपके demate account में 10 नवंबर के पहले अगर शेयर होंगे तभी आपको ये डिविडेंड मिल पाएगा। इसका आपको खास ध्यान रखना है। तो ये आप इस डेट के साथ में अभी इस समय खरीदारी अगर करेंगे तो डेफिनेटली आपको आने वाले समय में डिविडेंड मिलेगा और लगातार अच्छा डिविडेंड कंपनी दे रही है। आप ये देख ही सकते हो कि डिविडेंड इन्होंने लगातार दिया है। 15 सितंबर को भी पॉइंट सेवन रुपीज़ का डिविडेंड का ऐलान किया कंपनी ने। उससे पहले अगर आप देखें तो पॉइंट एट जीरो सत्रह नवंबर को कंपनी ने डिविडेंड दिया था। इसके अलावा पॉइंट सिक्स थ्री रुपीज़ का डिविडेंड पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस को। इस तरह से देखें तो लगातार डिविडेंड मिल ही रहा है। 2021 में भी कंपनी ने डिविडेंड दिया one point eight two rupees का। तो लगातार अच्छा डिविडेंड कंपनी दे रही है, ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है और बिजनेस काफ़ी अच्छा है। लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश किया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.